हाई आज वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अंडर आई डार्क सर्कल्स यानि आखों के नीचे के काले घेरों को दूर करने की एक बहुत ही एफेक्टिव रेमेडी और साथ ही मैं आपको बताऊंगी कुछ इस डार्क सर्कल्स रिमोवर रेमेडी का फर्स्ट इंग्रीडियंट है यह एलो क्यूकंबर जेल यह आखों को ठंडग देता है आखों के पास की टेंडर स्किन को रिप्यार करता है वैसे तो यह एलो क्यूकंबर जेल मार्किच में इजली अवेलिबल है पर अगर आपको यह ना मिले तो आप फ्रेश अलोवेरा जेल और फ्रेश क्यूकंबर जूस भी यूस कर सकते हैं तो यह जेल आपको लेना है एक चम्मच इस रेमेडी का नेक्स्ट इंग्रीडियंट है कैस्टर ओल यानि अरंडी का तेल और यह आपको लेना है आधा चम्मच और हमें चाह है जो कि आपके स्किन टिशू को रिपेयर करता है नेक्स्ट इंग्रीडियंट है गुलाब जल यह भी आपको चाहिए एक चम्मच इस डार्क सरकर रिमूवल रेमेडी का लास्ट इंग्रीडियंट है हनी यानि की शहद और यह आपको चाहिए एक चुथाई चम्मच तो इ आपको बताती हूँ इसे कैसे आपको अपनी आइस पर लगाना है और साथ ही साथ कुछ एक्योप्रेशर पॉइंट्स भी मैं आपको बताऊंगी जिने आप प्रेस करेंगे तो आपके आई एरिया में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा और डाक सर्कल्स आपके पहुंच लीचे और फिर इस क्रीम को आपको अंडर आई और अपर आए एरिया पर लगाना है और एक से दो मिनट तक जेंटली आपको मसाज करनी है मसाज के बाद आपको कुछ एक्योप्रेशर पॉइंट्स दबाने हैं फर्स्ट पॉइंट है आपके आई के कॉर्णर पर सेकंड एक्योप्रेशर पॉइंट है आपके आई सॉकिट पर आँखों के नीचे और बीचों बीच थर्ड पॉइंट है आँखों के अंदर वाले कॉर्णर पर जो नाख के पास कॉर्णर होता है वहाँ पर फूर्थ एक्योप्रेशर पॉइंट है आपकी आई ब्रोज के बीच में और फिफ्थ एक्योप्रेशर पॉइंट है आपके टेंपल पर तो रोज रात को सोने से पहले आपको ये अंदर आई क्रीम लगानी है मसाज करनी है और ये एक्योप्रेशर पॉइंट आपको दो से तीन बार प्रेस करने है यह दोनों ही चीज़े आप करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपके अंडर आई डार्क सर्कल्स दूर हो जाएंगे और आखों की पफिनेस भी खतम हो जाएगी तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक के बटन पर जरूर हि तो मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक गुड केर अफ योर्सेल्फ बाबाई